नमस्कार मैं हूँ अमित और आप देख रहे हैं गैजिट्स फॉर यू आज हम आपके लिख रहे हैं सामसंग गैलेक्सी जे सेवन प्रो का अन्बॉक्सिंग और एक क्विक रिव्यू सामसंग की जे सीरीज में एक वार फोन जे सेवन प्रो प्राइस रखा है 20,900 रुपए और ये अविलिबल होगा आफलाइन और और आलनाइन दोनों ही मार्केट्स में आज हम करने वाले हैं इसका अन्बॉक्सिंग और एक विक रिव्यू तो आएए पहले चलते हैं बॉक्स की तरफ तो यह आप देख सकते हैं जे सेवन प्रो का बॉक्स यहां पर लिखा है सामसंग गैलक्सी जे सेवन प्रो एक पिक्चर आपको देखने को मिलेगी अगर कर सूबर अमलेट डिस्प्ले यहां पर आपको मिलता है सिस्टी फॉर बिट अक्टा को प्रसेजर पर यह काम करता है 5.5 इंचिस का फॉल एक्टी सूपर अमलेट डिस्प्ले यहां पर आपको मिलने वाला है 13 प्लस 13 कैमरा 3GB RAM 64GB इंटरनल स्टोरेज और 3600 डैमेज का बैटर तो यहां आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा इसका मॉडल नंबर जो कि है जे 730 MRP मेंशन है 22,300 और बॉक्स में आपको क्या के कंटेंट मिलने वाले हैं उन सुब की डिटेल तो चली करते हैं इसका अनबॉक्सिंग और देखते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस इसका हमें द देखने को मिला यहाँ आप देख सकते हैं इसका design काफी अच्छा दिया गया है और ऑसे से कुछ different से देखने को मिल रहा है यहाँ पिःधाइग को काफी चेंज किया गया गया है और काफी प्रीमिम लुक के साथ इस फोन को लांच किया गया है करते हैं बैक की साइट तो य Antina bands आपको different design में देखने को मिलेंगे तो यह काफी अच्छी बात है और काफी अच्छा और premium design यहां पर Samsung ने launch किया है J7 pro के साथ में तो चलिए एक पर रखते हैं इस phone को और देखते हैं कि box में हमें और क्या क्या content साथ में मिलते हैं तो यह है वह accessory जो कि आपको मिलने वाली है J7 pro के साथ में तो सबसे बहले आप देख सकते हैं यहां पर है quick start guide यह है same ejector tool इसके बाद है earphone और यहां पे भी हमें वही earphone देखने को मिल रहे हैं जो कि हमें सारे J series के phone के साथ में देखने को मिलते हैं इसके बाद है data cable जो कि है micro USB और यहां पर है travel adapter बात करें इसके output की तो यहां आपको देखने को मिलता है 5 वाल्ट और 1.55 MPR का charger तो यहां पर भी एक normal charger दिया गया है यह कोई fast charger नहीं है तो चलिए इनको रखते हैं side में और चलते हैं phone की तरफ तो यह है G7 Pro phone की design के हम already बात कर चुके हैं काफी premium और elegant look हमको इस phone में देखने को मिला है बात करें इसकी built-in quality की तो यह पूरा phone मना है full metal university design से जिससे की इसका look और भी premium मन रहा है और फ्रेंट में भी आपको मिलता है 2.5 D class जिससे की screen का finishing और भी अच्छा हो जाता है तो चलिए phone को on करने से पहले लिलते हैं इसका physical overview तो यहां पे आप front side भी देख सकते हैं सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा एक front camera यह है speaker sensor और यह है front flash सामने की तरफ आपको देखने को मिलता है fingerprint sensor और home की यहां पर है capacity touch button करते है side की तरफ तो यहां पर आपको देखने को मिलता है speaker और power की करते है इस side volume up-down की यह है first SIM tray और यह है second SIM tray यहां पर second SIM tray में एक SIM और एक memory card को लगा सकते हैं आपको बता देखने को मिलेगा माइक एक charging port जो की है micro USB और एक 3.5 चैक चली करते हैं इसको बैक की तरफ तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहां है antenna band जिसका design बिलकुल अलग किया गया है इसके बाद आपको मिलेगा rear camera और यह है LED flash इस पर camera का design भी अलग किया गया है नीचे है Samsung branding और नीचे की तरफ भी आ देख लेते हैं इसके quick specs Samsung G7 Pro आपको मिलता है Exynos के 7870 chipset के साथ में 3GB RAM 5.5 इंच इसका full HD display यहां पर आपको देखने को मिलेगा जो की है सूपर डिस्प्ले माली का T830 आपको मिलने वाला है 64GB का internal storage यह dual sim phone है साथ ही यहां पर आप memory को लगा के इसकी memory को extend भी कर सकते हैं यहा यहां पर आपको fingerprint sensor और Samsung पे का full version भी देखने को मिल जाएगा तो यह phone on उचुका है और यह आप देख सकते हैं J7 Pro का home screen तो सबसे बहले हम बात कर लेते हैं इसके display quality का क्योंकि यहां पर आपको मिलता है full HD super Android display तो यहां पर आप देख सकते हैं display का performance हमने देखा है super Android display का performance शाम से तो यहां से भी आप देख सकते हैं काफी decent color हमको देखने को मिल रहे हैं और display हमें वैसी ही देखने को मिल रही है जैसे कि हमें front से देखने को मिलती है हम Samsung के mid price segment में super Android display के काफी time से मिस्स कर रहे थे लेकिन इस phone में हमें super AMOLED display देखने को मिला है तो यह काफी अच्छी बात है यहां पे high configuration के साथ साथ हमें display का performance भी अच्छा देखने को मिलेगा तो आप देख सकते हैं इस वीडियो में भी display का performance काफी अच्छा हमें देखने को मिल रहा है colors काफी bright है काफी natural color लग रहे हैं और यहां पे viewing experience ब Android का कौन सा version में देखने को मिलता है तो यहां आप देख सकते हैं Android का 7.0 मिस दोगा हमें out of box देखने को मिल रहा है Samsung experience version हमें देखने को मिल रहा है 8.1 और security patch दिया हुआ है first zone 2017 का चलते हैं इसके storage की तरफ तो यहां आप देख सकते हैं 64 GB storage में से आपको free space मिलता है almost 53.2 GB का 10.8 GB इसमें से use किया गया है तो यह काफी अच्छा space है इस बार Samsung ने 64 GB के साथ में यह phone दिया है और इसके अलावे में आपको बता दें कि अगर आप चाहें हैं तो इसमें दो SIM card के साथ भी एक memory card लगा कि इसकी memory को 256 GB तक expand कर सकते हैं चलिए अप चलते हैं इसकी camera की performance की तरफ आ यहां पे आपको प्रो मोड पैनरो मोड कंटिनू शॉट एच्डी आर नाइट मोड स्पोर्ट मोड और साउंड चोट मोड देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको सोशल मोड भी देखने को मिल जाता है जिसका आइकन बार की तरफ ही कर दिया गया है तो इस फोन में आटर फोकस की स्पेड भी काफी अच्छा है यह काफी जल्दी अब्जेक्ट को फोकस कर रहा है यह पिकाज देख सकते हैं जो की भी गई है इसके रियर क्यामरे से बात की जाएं के डिटेलिंग की कलर्स की तो वह काफी अच्छा है में देखने को मिले यहां पे आप है अब चलते हैं इसके सेंसर की तरफ की यहां पर कॉन कॉन से संसर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा कि यहां प्याप देख सकते हैं एक्स्रेमितर सैंसर जायर उसको तो यह था Samsung J7 Pro का unboxing और एक विक रिव्यू जल्दी हम इस phone का फॉल रिव्यू करने वाले हैं जिसमें आप देख सकेंगे इस phone की पूरी डेटेल इसके अलावा गेमिंग परफॉर्मेंस बैटरी परफॉर्मेंस और डेटेल में कैमरा रिव्यू तो आप बने रही है हमारे साथ उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले अगर आपके आप सफिर भी कोई सवाल या सुजा हो तो नीचे कमेंट